नमस्कार। आदर्श शिक्षण समिति द्वारा चलाई जा रही ई शिक्षण में आज मैं हनुमान आपको कक्षा छः की जो अंग्रेजी की किताब है हनी सल्क, उसका lesson one who did Patrick's homework, जिसके लेखक हैं कार्लो मोरी, इसका हम आज अध्ययन करेंगे। इस पूरे अध्याय में कुल हमारे पास दस स्टेंजा होंगे, जिनमें से एक से लगाकर तीन स्टेंजे को आज हम अध्ययन करेंगे। उनकी जो महत्वपूर्ण मीनिंगें हैं उनका अर्थ देखेंगे तथा और उनके संबंधित जितने आज पढ़े हैं उनसे जो प्रश्न होंगे वो आपको गृह कार्य में करने होंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला, सबसे पहले इस अध्याय की जो मीनिंग है उनके बारे में। पहली मीनिंग है हमारे पास N E V E R, never. Never का अर्थ होता है कभी नहीं। दूसरी मीनिंग है B O R I N G, boring. Boring का अर्थ होता है उबाऊ, या जो बार बार एक ही चीज़ को सुन सुनकर जो हम पक जाते हैं या परेशान हो जाते हैं उससे वो होता है बोरिंग या उबाऊ। अगली है नाइनटेंडो। नाइनटेंडो का अर्थ होता है ये एक प्रकार का वीडियो गेम है जिसे खेल खेला जाता है। इंस्टीड, इंस्टीड का अर्थ होता है बजाय। अब बजाय का मतलब जैसे दो कोई काम होगा कि इसके बजाय मैं ये करना ज़्यादा पसंद करूँगा। जैसे इस पार्ट में होगा कि बच्चा जो है होमवर्क करने के बजाय वीडियो गेम खेलना है, हॉकी खेलना है, ये ज़्यादा पसंद करेगा। लर्न, लर्न का अर्थ होता है सीखना। ट्रू, ट्रू का अर्थ होता है सच। इग्नोरमस का अर्थ होता है मूर्ख प्राणी जिसे समझ में कुछ कम आए। हेटेड का अर्थ होता है घृणा। फाउंड, फाउंड का अर्थ होता है पाना, किसी भी चीज़ को प्राप्त करना, उसको कहते हैं फाउंड। अगली है little, L I double T L E, little का अर्थ होता है छोटे कद का व्यक्ति। ग्रैब्ड, ग्रैब्ड का अर्थ G R A double B E D, grabbed का अर्थ होता है पकड़ना या पकड़ा। A W A Y, away, away का अर्थ होता है दूर। सरप्राइज, सरप्राइज का मतलब होता है आश्चर्य। टीनिएस्ट, नन्हा या छोटा। साइज, साइज का अर्थ होता है आकार। W double O L, wool, wool यानी ऊन। Fashioned, F A S H I O N E D, fashions का अर्थ होता है फैशन, जो तौर तरीके या नया कुछ नयापन होता है उसे फैशन कहते हैं। Y E double L E D, yelled, Y E double L E D, yelled यानी चिल्लाना। सेव मी, मुझे बचाओ। S A V E M E, save me यानी मुझे बचाओ। सेव यानी बचाना, मी यानी मुझे। G R A N T, grant, grant का अर्थ होता है मानना।
W I S H wish का अर्थ हुआ इच्छा। P R O M I S E promise का अर्थ होता है वादा। Semester S E M E S T E R semester semester का अर्थ होता है छः महीने के जो एग्ज़ाम होते हैं उसको सेमेस्टर कहते हैं। छः महीने का कोई भी course. J O B job का अर्थ होता है नौकरी या कोई भी काम। E N O U G H enough enough का अर्थ हुआ पर्याप्त। E V E N even even का मतलब है और भी या उसके अलावा और कोई कार्य उसको इवन कहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा chapter. Reading and understand the chapter. पढ़ते हैं और इसे समझते हैं। Patrick never do homework did sorry Patrick never did homework. Patrick नाम का जो बालक है वो अपना होमवर्क कभी नहीं करता था। टू बोरिंग, क्योंकि उसे वो ज़्यादा बोर लगता था, ऊब जाता था कि रोज़ रोज़ वही काम देना है, स्कूल जाना, वापस काम करना। He said, वह कहता था, ही प्लेड हॉकी, उस वो हॉकी खेलेगा, and basketball and Nintendo instead. उसने होमवर्क करने के बजाय बाहर जाकर हॉकी खेलेगा, बास्केटबॉल खेलेगा और कुछ नहीं तो वीडियो गेम ही खेलूँगा, लेकिन होमवर्क नहीं करूँगा। His teacher told him, उसके अध्यापक कई बार उसे बताते थे, Patrick do your homework, Patrick अपना होमवर्क कर लो, और you wouldn't learn a thing, अगर होमवर्क नहीं करोगे तो तुम कुछ भी नहीं सीखोगे। एंड it's true, और सही कहते थे बेचारे, होमवर्क नहीं करेगा तो क्या सीखेगा, कुछ भी नहीं सीखेगा। Sometimes he feel like ignoramus, कभी कभी उसे भी ऐसा लगता था। इग्नोरमस का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जिसे कुछ ज्ञान नहीं हो, बार बार अध्ययन करने के बाद भी वो उसे भूल जाए, लगभग मूर्ख कह सकते हैं जिसको, जिसे समझ कम पड़ता हो। पैट्रिक को कभी कभी खुद को इग्नोर महसूस होता था कि उसे पढ़ाई लिखाई में कुछ आता वगैरह कुछ नहीं है। But what could he do, लेकिन वो कर क्या सकता था। ही हेटेड होमवर्क, उसे तो होमवर्क के नाम से भी चिढ़ाती थी, नहीं करना होमवर्क, चाहे चाहे तो कुछ भी नहीं सीखे। Then one day, तब एक दिन, ही फाउंड, उसने पाया, his cat playing with a little doll, उसने पाया कि उसकी बिल्ली एक छोटी सी गुड़िया से खेल रही थी। उसे भी वो गुड़िया अजीब सी लगी क्योंकि उसने ऐसी पहले कभी नहीं देखी थी। एंड he grabbed it, उसने उसे उस गुड़िया से छीन लिया। It away, उसे दूर हटाया। टू his surprise, To his surprise it was not a ball doll it wasn't a doll ये एक गुड़िया नहीं थी at all but a man of tiniest size लेकिन एक आदमी था जो छोटे आकार का, छोटे कद का जिसको बोना कह सकते हैं, छोटे आकार का एक आदमी था। He had little wool shirt जिसने एक छोटी सी ऊनी शर्ट पहन रखी थी with old fashion breeches breeches का मतलब होता है पुराने टाइम की जैसी छोटी सी ट्राउज़र या जीन पैंट कह सकते हैं ब्रिचीज पहन रखी थी। एंड हाई टेल हैट और एक काफ़ी हाई ऊँची आकार की लंबी सी टोपी पहन रखी थी लाइक ए विचेज विचेस का अर्थ होता है जैसे टीवी में वगैरह चुड़ैल दिखाई जाती है, जो बड़ी बड़ी तीखी तीखी ऊपर से टोपी पहन के रखती है, वैसी उसने टोपी पहन रखी थी। जैसे यहाँ इस चित्र में इस लड़के के पहन रखी सांता क्लॉज जैसी ऊपर से तीखी टोपी, उसे कहते हैं विचेस। ही येल्ड वो चिल्लाया सेव मी मुझे बचाओ मुझे बचाओ। Don't give me back to that cat मुझे वापस उस बिल्ली को मत देना। I shall grant you a wish मैं तुम्हारी कोई एक इच्छा पूरी करूँगा। यहाँ ध्यान देना। I shall grant you a wish I promise you ध्यान से सुनेंगे कि बिल्ली, उसने क्या कहा? मुझे इस बिल्ली को वापस मत दो। I shall grant you a wish मैं तुम्हारी एक इच्छा पूरी करूँगा। I promise you that मैं तुम्हें ये वादा करता हूँ। पैट्रिक कुडंट बिलीव पैट्रिक को विश्वास नहीं हुआ how lucky he was वो इतना भाग्यशाली कैसे हो गया? उसकी इतनी बड़ी समस्या है कि होमवर्क नहीं हो रहा है और उसे एक ऐसा व्यक्ति मिल रहा है जो उसे कह रहा है कि वो उसके सारे काम करेगा। Here was the answer to all his problem उसे तो उसकी सारी समस्या का हल मिल रहा है। सो he said उसने तुरंत विचार किया कि ये आदमी तो ठीक मिला है, इसको कोई ना कोई काम पकड़ा देंगे। उसने कहा only if you do all my homework तुझे वापस तो नहीं दूँगा, बचा लूँगा, लेकिन अगर एक शर्त है तो मेरा सारा होमवर्क करेगा तब। Till the end of the semester मेरा ये सेमेस्टर सेमेस्टर का मतलब मैंने कहा ना छः महीने के बाद जो एग्ज़ाम होते थे उसे सेमेस्टर कहते थे। सेमेस्टर ख़त्म होगा तब तक दैट्स थर्टी फाइव डे और ख़त्म कब होगा? पैंतीस दिनों के बाद। If you do a good enough job जितना पर्याप्त काम है वो सारा आपने किया और अच्छे से किया। I could even get A's तो शायद हो सकता है मैं सारे विषय में ए मार्क्स प्राप्त करूँ। ये पैट्रिक है, ये वो टीनिएस्ट साइज़ का आदमी जो कि आकार में छोटा है और ये उसकी बिल्ली जो इससे खेल रही थी। तो आज हमने ऊपर के तीन स्टेंजों का अध्ययन किया।
बाकी वाले चैप्टर दो और तीन में अध्ययन करेंगे। आज का क्लास वर्क में आपको जो मैंने पहले मीनिंगें लिखाई हैं, वो मीनिंगें आपको क्लास वर्क में अपनी कॉपी में करनी है आज की दिनांक लगा के। और आगे काम है होमवर्क। होमवर्क के अंदर इस पैराग्राफ में से मैंने कुछ दो प्रश्न छांट के दिए हैं, जो आपके एक्सरसाइज के भी हैं, पहला और दूसरा क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है और उसका आंसर आपको देने हैं। और ये आपकी पाठ्य पुस्तक के भी सवाल है, question the answer the following question वाले, पहला और दूसरा ही सवाल है और आपको इसके आंसर कॉपी में लिखने हैं, आपको करने हैं। अगले वीडियो में मैं इसका आंसर बताऊंगा, गलत होगा तो कोई बात नहीं, पेंसिल से कीजिए बोले, प्रयास करना है कि आप अंग्रेजी में आंसर लिख पाते हैं या नहीं। हमारा होमवर्क की बारी। Homework, what did Patrick think his cat was playing with? Patrick ने क्या सोचा उसकी बिल्ली किसके साथ खेल रही है? What it was really, वास्तव में वो क्या था? आपको हिंदी बता दिए, वापस एक बार ध्यान से सुनेंगे। पैट्रिक ने क्या सोचा कि उसकी बिल्ली किसके साथ खेल रही है और वास्तव में उसने क्या देखा कि वो वो चीज़ क्या थी। दूसरा question, why did the little man grant Patrick a wish? Little man ने पैट्रिक की एक इच्छा पूरी करने की बात क्यों की? इसका जवाब तो मैंने अभी पढ़ाते समय कहा था, ध्यान से सुनिएगा। क्यों उसने ये कहा था? क्योंकि पैट्रिक ने उसके एक उपकार किया है, इसीलिए। अब आपको इन दोनों के आंसर अपनी नोटबुक में लिखने हैं और आंसर आपको पार्ट टू में मिलेंगे। धन्यवाद।